हेलो गाइस वल्कम बैक हो गया आप सभी लोगा दूबारा से नेकेड गेमर्स में तो आज हम लोग फिर से खेलने वाले हैं माइनक्राफ्ट और आज आप लोग को कुछ बदला बदला सा अंदाज नजर आने वाला है क्योंकि पिछला वीडियो मुझे पता है काफी ज्याद हैं बहुत कुछ क्लेक्ट हो चुका है और भाई देखो पीछे देखो एक बार पूरे विलेज का लुक देखो भाई मैंने पूरा लुक चेंज कर दिया है पूरा काफी ज्यादा भाई सब कुछ साफ सफाई पूरा क्लियर एक बराबर मैंने कर दिया है सब कुछ और आज ह हम लोग करने वाले हैं एक oh Bowl सबाने वाले जिसमें आउ पालने वाले और वीट का यह चोटा सब्धों बनाने वाले हैं क्योंकि भाई हम लोग विलेजर्स पर डिपेंदेंट नहीं रह唸hou सकते और और यहां पे इन्हों ने पता नहीं एक br candidates बना रखTH ja आप lendेkas करके बताना कि इसका क्या यूज्ज़ा क्यों क्यों की बाई मुझे सि्रियूसली पताना यी अद्यूज की देखो को से पैस्ते नersoni टो चलते हैं और दिखाते 막 रहां से अगर एक हिट लग गया तो यह मुझे छोड़ने वाला नहीं है यह हम लोग का बैंड बजा देगा तो जब तक हमारे पास उतना सफिशेंट वे में आइरन नहीं आ जाता तो भाई हम लोग अपना आइरन गोलम भी तयार करने वाले हैं और इस आइरन गोलम को हम as a bodyguard यूज़ करेंगे तो आगे आप लोग देखते रहना आगे आने वाले वीडियो जो भी होगा उसमें आप लोग को बताएंगे कि कैसे आप इसको as a bodyguard आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो और बहुत कुछ इससे benefit मिलने वाला है तो चैनल बनना हो याप उडाने हो फरावर से subscribe कर लो बढ़ते हैं अपने अगले काम के तरफ तो यह चोटा सा घर आप लोगों ने देखा था हमने बनाया था और यहाँ पर देखो भाई automatic way में भाई pressure plate लगा कि मैंने दरवाजा बनाया था काफी X हो गया हो गया X हो गया यह सब यहाँ पर है तो भाई अपने काम का चीज ले लेते हैं और बढ़ते हैं फरावर से सबसे इंपोर्टेंट चीज है कि हमें आज वीट फार्म बनाना है उसके लिए हमें जरूत पड़ेगा एक bucket का तो भाई bucket के लिए चाहिए iron और iron हमने पा पेड़ो फिलाद ना लेते हैं क्योंकि माईन में जाना तो भाई तो ड़ूर्च रहना काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है तो माईन हो गया तो देखो रात होते हैं यार यह डर्मसाला बना दी हैं बाई यह हमारे घड़को डो विलेजर आते हैं और यह दोनों बेट पर इक बेट लगाया था तो एक विलेजर आता था सो जाता था तो बहुत लगता है कि अब तीसरा भेट भी मुझे लगाना पड़ेगा बहुत जल्दी तो फिलाल तो चलते हैं और भाई बहुत अभी तो आईरन खोजना बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि आईरन नहीं मिलेगा इस गोलम को मार सकता हूं लेकिन इस गोलम को इसलिए नहीं मार सकता है गाइस क्योंकि आने वाली वीडियो में आप लोग को काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग एक चीज मैं बताने वाला हूं कि आप कैसे आइरन गोलम को अपने बेनेफिट के लिए यूज कर सकते हो तो इसलिए मैं अभी इस गोलम को छोड़ रहा हूं तो चलो फरावर से चलते है पहले इसमें देख लेते हैं बड़ क्या पता मिल जाया रहा निधरी तो चलो भाई आ गया हूं मैं अंदर काफी ज्यादान दे रहा है भाई पहले टॉर्च चलो टॉर्च लगा देते हैं चलो एक मिनट लगाने कोई फाइदा है नहीं क्योंकि आगे से भाई यह तो प बेंडर बच जाने वाला है तो बहुत दूर भटकने के बाद भी मुझे आइरन कहीं से नहीं मिला तो मैंने सोचा कि अपने विलेज के पास ही नीचे के तरफ हम लोग डिक करते हैं और देखते हैं साइद आइरन मिल जा इधर ही कहीं क्योंकि भाई एक स्टार्टिंग में मुझे एक इधर आइरन मिला था लेकिन मैंने गलती से उसको गवा दिया था तो अब चलो फड़ावर से देखते हैं आइरन मिलता या फिर नहीं देखो यहां पे तो कोल का भरमार है कोल इकठा करते हैं और साइध इसी के नीचे चलो भाई डिक ओ भाई यह एक आइरन क्य लग है सीरियसली फालतु में मैं बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट कर दिया उदार मुझे यहीं पर डिक करना चाहिए था तो यहीं से नीचे जाएंगे डिक करते हुए देखते हैं आइरन मिलता है या फिर नहीं तो चलो फड़ावर से करते हैं भाई यहां पर तो कोल वग करते हुए आगया हूँ अभी तक आइरन दिख नहीं रहा ओ भाई चलो फाइनली आइरन मिला तो सही थोड़ा बहुत अच्छा एक स्टैक स्टैक मैं नहीं बहु सकता भाई एक आइरन मिला मुझे यहां से तो काफी देर माइनिंग करने के बाद मुझे फाइनली मिल चु लिए बाद में माइनिंग करेंगे क्योंकि आज अपना मेन काम है एक वीट फार्म बनाना चोटा सा और मैं आप लोग को बता दो कि हम लोग कुछ आटोमेटिक फार्म वगरा नहीं बनाने वाले अभी फिलाल तो अपना सर्वाइबल स्टार्ट हुआ है जैसे जैसे हम लो क्याओ बनाना होगा तो चलो वर और से दो अस बना लेते हैं एक में जार एक से जल्दी जल्दी काम नहीं होगा तो दो फर्नेस मैंने बना लिया है तो टो फौरोड्ट से हमेश्मेट करना होगा पहले आयर्स को कि हमें उससे आई revelation ब्लाउक्स मिल सक है तो चलो भाई फटाफट से पहले इसको रखते हैं और प्लेस करते हैं यह सही प्लेस रहेगा तो मैंने प्लेस कर दिया है अब फटाफट से इसको स्मेल्ट करते हैं तो यहां पर मैंने लगाया कोल मैं दोनों में लगा देता हूं क्योंकि जल्दी जल्दी हो पाएगा क्योंकि दोनों में थोड़ा एक में आधा एक में आधा कर देते हैं तो जल्दी जल्दी हो पाएगा ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना क्योंकि भाई बहुत सारा काम है बहुत सारा काम आज खतम करना है कैसे भी तो चलो फटाफट से दोनों में मैंने आजन लगा दिया है अब जितना जल्ली जल्ली हो जाएगा उतना जल्ली से हम लोग बकेट बनाएंगे और बकेट बना के पहले तो पानी लेना है क्योंकि भाई वीट फार्म में पानी बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है जैसे भाई जैसे नॉर्मल खेती होता है न कि पहले फसल लगाओ फिर इरिगेट करो वैसे ही सेम होने वाला है पूरा इसमें भी बिल्कुल सेम कॉंसेप्ट लगता है तो चलो भाई अपना बकेट तयार हो चुका है और जो भी है यहां पर बच रख देते हैं फिलाल तो बाद में आगे जैसे जैसे यूज होगा उसको लेंगे और भाई नेक्स्ट अपिसोड में साथ इस अपिसोड में नहीं हो पाएगा नेक्स्ट अपिसोड में हम लोग अपना पुरा आर्मर आइरन का बनाने वाले हैं तो देख लो भाई क्या ही सकते हैं विलेजर्स को भाई उठ जाया यार मुझे सुना है रात होते भाई दोनों बंदे पहुंच जाते हैं यहां पर मुझे लगड़ा है अब एक और बेट लगाना पड़ेगा भाई मुझे तो फटावर से हम लोग सो के उठ चुके है हमारा गुड़ मॉरिंग हो चुका है और आज हम लोग बनाने वाले हैं अपना फार्म वगरा तो चलो फटावर से समान वगरा उठा लेते हैं और मुझे वह भी एक बनाना होगा तो हो तो वैसे मेरे पास खतम हो चुका है तो फटावर से बना लेते हैं और भाई देखो अगर आप लोग को फेंस बनाना होगा अगर नहीं आता है तो ये बुक पे क्लिक करना साइड में जो है बुक और उस पे उपर फेंस टाइप करना आपको पता चल जाएगा और फेंस गेट भी है देखो भाई तो ऐसे करके आप फेंस और फेंस गेट बना लेना मैं और लेड़ी बना के रख लिया हूँ आपको बस दिखा रहा हूँ एज डेमो कि अगर आप लोगो कोई प्रॉब्लम हो तो ऐसे आप करके बना सकते हो तो कि भाई मुझे पता है कि जो बिगनर्स होते हैं उनको कितना जादा प्रॉब्लम साता है हर एक चीज क्राफ्ट करने में हर एक चीज बनाने में तो मैं एक एक आपको डिटेल बताते चलूँगा कि कैसे क्या चीज कैसे क्राफ्ट करना है तो भाई टेंसन बिलकुल नह होता है तो टेंसन लेने का बिल्कुल जरूरत नहीं है मैं एक एक चीज बिल्कुल बेसिक से मैं कवर करूंगा सारे वीडियो में तो भाई मज़दार से देखो और सब्सक्राइब करनो चैनल को फड़ावर से आने वाला वीडियो और भी ज्यादा इंट्रेस्टेंगों का ध सब्सक्राइब करते हैं और मिलते हैं आप से कंप्लीट करके तो यह पूरा फेंस मैंने तयार कर लिया है अब मुझे लगाना है यहां पर फेंस गेट तो मैंने फेंस गेट लगा दिया है देखो यहां पर ऐसे लगा दो आप बीच में कहीं भी आपको जहां मनें वहां ले आया हूं आप ऐसे हाथ में वीट रख लो और वीट दिखाते हुए बीच बीच में ऐसा नहीं आपको सीधे आगे भागना है वरना काउस बटक जाएंगे बीच से तो उन्हें दिखाते हुए रास्ते से मैंने दो काउस को पकड़के ले आया और भाई देखो यह फाइन एसे ही दीरे दीरे हम लोग इनको टाइम टाइम पर वीट खिलाते रहेंगे और हमारे काउस धीरे-धीरे बहुत सारे हो जाएंगे तो काउस फाम तो तैयार हो गया एक चोटा सा अब हमें बनाना है अपना वीट फाम अभी मैं आपको बताता हूं मैं आटोमेटिक जो वी हो जाता है और भाई वीट बहुत इंपोर्टेंट है और कहर्ट विए भी हम हैं लगाना होगा तो चलो फटा-फट से वुट्स कुछ काट के लाना है अभी हमें क्योंकि वुर्ट का जरूरत है आपको आगी बताता हूं कहां कैसे जरुवत पड़ेगा तो यहां पे मैं वुट्स काट के वापस आ चुका हूं काफी ज्यादा टाइम लग गया वुट्स काटने में और रात भी हो चुका है तो चलो सोते हैं फड़ा फड़ से तो हमारा गुड मॉर्निंग हो चुका है एक अगला दिन क सुबा आज हम लोग बनाने वाले हैं वीट फार्म और भाई वीट फार्म के लिए बहुत सारा काम बाकी है अभी करना अभी मैंने स्टार्ट भी नहीं किया तो चलो फड़ावट से स्टार्ट करते हैं और लोकेशन भाई देखो मैंने पूरा पिछला एपिसोड जिसने भ ...काफी ज辞ा भाई काफी ज्यादा मेहनत लगा इसको पूरा रECREATE करने में है आपही भी बहुत सारा काम बाकि है अभी भी बहुत कुछ करना भाकि है तो धीरे-धीरे होते रहेगा तो फिलाल भाई चलो इसको फड़ावर से पूरा पार्म को create करते हैं उसके बाद आपको दिखाते हैं एक एक करके आगे कैसे क्या होना है सब कुछ देखना एक बहुत ही पहले इसका design फिलाल तो complete मैंने कर लिया है देख सकते हैं गाइस कुछ इस तरीके से मैं इसको थोड़ा सा कुछ अच्छा दिखने के लिए ऐसा मैं बना है ताकि यह पर्मानेंट वॉटर सोर्स बन जाये आपके लिए देखो जैसे मैं यह कर रहा हूं कि दोपर मैं लाया तो मैं अभी दिखा रहा हूं आपको कि अगर आप चाहो तो ऐसे बार-बार वाटर यहां से आपको ले जाना पड़ेगा लेकिन अगर एक पिट को पर्मानेंट सोर्स बना दोगे तो आपका वाटर का सोर्स इसली पूरा हो जाएगा तो चलो सोतें फिलाल फिर अगले सुब कर हो एसे वाटर तो ऐसे आप करके वाटर यूज़ कर सकते हो और फिर द Kerry आ या तो फैनली आपर हम वागों ने पूरा कमप्लीट कर दिया है यह पूरा भाई देख सकते हो अब फिलाल इसको हो से पूरा देखो व से यूज़ करके पूरा इसको मतलब एक जो प्राइमरी टीलेज होता है उसको धेना होगा एक तरीके से तो चलो इसको करके मिलते हैं आप से तो चलो भाई फटाफट से पूरा वीट लगाते हैं और मिलते हैं आप से भाई देखो बहुत ज्यादा बहुत टाइम लगने वाला है अब देखो भाई पूरा मैंने वीट लगा दिया है और अपना ग्रो होना भी स्टार्ट हो चुका है कुछ एडिया बचा हुआ है जहां कि अपने पास कैरेट्स हैं तो कुछ कैरेट्स लगा देते हैं उसलsecond कि तो भाई अब अपना ये यहां पर च्छोटा सा कैरेट्स साइड में दो चार कैरेट्स भी लगा हुआ है तो अपना यह पूरा वाम तयार हो चुका है अब भाई मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप बोन मील यूज करके कैसे जल्दी जल्दी ग्रो करा सकते हो भाई मैं सोचा था कि वुड को कुछ इस तरीके से चारो तरफ से बाउंडरी के लिए यूज करूँगा इसलिए मैं वुड लाने गया था लेकिन यह आइडिया मुझे कुछ सही नहीं लगड़ा है क्योंकि फार्म को आगे एक्स्टेंड भी करना है मुझे और भी आगे इसको थोड़ा से एक्स्टेंड करके ले जाना है तो फिलाल तो इस प्लैन को ड्रॉप करते है यही पर और आपको दिखाते हैं कि भाई कैसे बॉन मील का यूज होगा तो चलो देखते हैं फरवर से तो भाई ये जैसे बोन मील है तो इसको मैं कैरेट पर यूज़ करने वाला हूँ क्योंकि कैरेट अपने लिए भी बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है तो चलो देखो ये मैंने यूज़ किया और देखो भाई तूरंद से ग्रो हो गया तो बो लोगों ने अपना एक छोटा सा काव का जो फेंस था मतलब काव फार्म था उसको मैंने बना लिया और हमारा वीट फार्म भी तैयार हो गया है तो हम लोग धीर धीर ऐसे ही करके आगे बढ़ने वाले हैं तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही अच्छा लगाओ तो ला